अच्छा सर, अब वो हालात वाक़यात देख लेते हैं जिसके अंदर अगर ऑडिटर को कॉन्फिडेंशियल information मिल गई है और फिर भी वो उन हालात वाक़यात में कॉन्फिडेंशियल information को डिस्क्लोज कर सकता है। फिर रिपीट कर रहा हूँ, आप क्या सीख रहे हैं कि भाई कॉन्फिडेंशियल information मिल गई थी, क्योंकि हमें तो रिस्पेक्ट करना था ना कॉन्फिडेंशियलिटी ऑफ द information को जो मुझे बिजनेस और पर्सनल रिलेशनशिप से मिली है, ऑडिट से मिली है। तो मैंने कहा था भाई मैं इनएडवर्टेंट disclosure नहीं कर सकता, मुझे सोशलाइज इन्वायरमेंट में ख्याल रखना है। सर मैं अपने जो प्रोस्पेक्टिव क्लाइंट है उसको नहीं बता सकता, सही है जी, और मैं रिलेशनशिप एंड होने के बाद भी उसको यूज़ नहीं कर सकता, डिस्क्लोज नहीं कर सकता, अपने पर्सनल मफाद के लिए नहीं कर सकता। ये सारी चीज़ें हमने देखी थी, ये सारी चीज़ें हमने देखी। तो वो कह रहा है अब ऐसे हालात वाक़यात भी जान लो जिसके अंदर अगर आपने कॉन्फिडेंशियल information को डिस्क्लोज कर दिया तो कोई मसले वाली बात नहीं है। वो इसको दो हिस्सों में ब्रेक करता है। पहला, when it is required. मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, मैं यहाँ तक रुक गया। बोलता है when it is required, when it is required, जब लाजमी है डिस्क्लोज करना। वो क्या केसेस है अभी देखते हैं। फिर दूसरी चीज़ कहता है कि when it is appropriate. बात समझिएगा, पहले क्या कह रहा है, when it is required, लाजिम है। दूसरा क्या है, when it is appropriate. अब दो हिस्सों को अलग अलग लेके चलते हैं। पहले मैं when it is required की बात कर लेता हूँ। When it is required का मतलब ये कि लेट से एक केस चल रहा है, एग्जाम्पल है, शेयर होल्डर ने आपके ऊपर केस कर दिया, शेयर होल्डर ने आपके ऊपर केस कर दिया, शेयर होल्डर ने कहा कि भाई तुमने ये चीज़ें क्यों नहीं देखी थी, गोइंग कंसर्न का मसला था, गोइंग कंसर्न का मसला था और आपने रिपोर्ट में डिस्क्लोज नहीं किया, मेरे पैसे डूब गए, हम मुझ पे केस कर दिया ऑडिटर पे। तो ये लीगल प्रोसीडिंग्स चली। ये क्या चली? लीगल प्रोसीडिंग्स चली। अब आगे सुनिएगा, जब लीगल प्रोसीडिंग्स चली तो जाहिर सी बात है मैं अपने आप को बैक करने के लिए मैं उस information को दिखाऊंगा, वरना वो कोर्ट ऑफ लॉ का जो प्रोसीजर है, वो प्रोसीडिंग्स है, वो आगे नहीं बढ़ पाएंगी। तो इस बात को तो मानते हो ना कि ये तो मुझे रेगुलेटर या लॉ खुद कह रहा है कि भाई आप मेरे पास लेके आओ, मुझे वो शो करो एविडेंस, तो इस केस में मैं पीछे नहीं हटूंगा। इस केस के अंदर मैं अपना इंटरेस्ट प्रोटेक्ट करने के लिए मैं लाजमी लाजमी वो information फर्निश करूंगा। मैं लाजमी लाजमी वो information क्या करूंगा, फर्निश करूंगा। पहली चीज़ ये हो गई। दूसरी चीज़ मैंने कहा कि भाई एक जो कोई भी गवर्नमेंटल एजेंसी है वो इन्वेस्टिगेशन कर रही थी, सुनिएगा, वो इन्वेस्टिगेशन कर रही थी। अब लेट से एग्जांपल दे रहा हूँ, इन लोगों ने, क्लाइंट ने टैक्स रिटर्न फाइल किया और टैक्स कमिश्नर ने उसकी असेसमेंट की और बोला कि भाई आपको इतना टैक्स और पे करना है, इतना टैक्स और पे करना है। अच्छा जाहिर सी बात है, फिर इन्होंने, इन्होंने जो हमारी कंपनी है इन्होंने उसको चैलेंज कर दिया।
कि भाई नहीं हम इतना पे नहीं करेंगे। फिर वो कमिश्नर अपील्स के पास चला गया, सारी चीज़ें चल रही हैं। अच्छा, फिर कमिश्नर अपील्स ने हमें बुला लिया और हमें बोला कि भाई आप बताएँ कि इसने इस चीज़ की जो कैलकुलेशन है टैक्स की आपको क्या प्रोवाइड की थी। तो मुझे बताओ, मुझे तो लॉ एंड रेगुलेशन कह रहा है, मुझे तो रेगुलेटर कह रहा है कि भाई आके मुझे बताओ, तो क्या इस केस में मैं बंदिश है, मैं बाउंड हूँ? Yes I am bound, I am required to do so. तो मैं कह रहा हूँ मेरी जब रिक्वायरमेंट है, I am required to do so, तो मुझे तो डिस्क्लोज करना होगा। एस ई सी पी मुझे कह रहा है, ऐसे बैंक्स में बहुत होता है, S E C P inspection, S E C P कह रहा हूँ, स्टेट बैंक इंस्पेक्शन के लिए आता है, स्टेट बैंक बैंक्स की इंस्पेक्शन के खुद भी ऑडिट कर रहा होता है। उसको दो तीन मैटर्स पता लगते हैं, वो हमें बुलाता है, बोलते हैं ऑडिटर साहब आप तो ऑडिट कर रहे थे इस फाइनेंशियल ईयर का, आपको इसके बारे में कुछ पता है? तो वो मुझसे जब इंक्वायरी करता है तो क्या मैं उसको मना करूँगा? नहीं सर, नहीं करूँगा मना। क्यों नहीं मना करूँगा? क्योंकि भाई रिक्वायर्ड बाय लॉ है, मुझे रेगुलेटर कह रहा है कि भाई आप इस बात का जवाब दें, तो मैं तो वहाँ पे बाउंड हो गया ना, I am required to do so. तो उस केस के अंदर कॉन्फिडेंशियल information का डिस्क्लोज करना कोई मसले वाली बात नहीं है, पहली चीज़ हो गई। दूसरी चीज़, आप ऑडिट कर रहे थे, आपको लॉ की कोई नॉन कंप्लायंस मिली, आपको लॉ की कोई नॉन कंप्लायंस मिली। अब लिखा हुआ है उस लॉ के अंदर कि if anything that comes to auditor's attention, if anything that comes to attention of the auditor, वो ऑडिटर रेगुलेटर को बताएगा। और नहीं भी लिखा हुआ और कोई लॉ की इन्फ्रिंजमेंट है, ब्रीच ऑफ लॉ है, तो आपकी ये एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि आप रेगुलेटर को बताएँ। आप किसको बताएँ? रेगुलेटर को बताएँ। तो this is why you are required to do so. बात समझ आई? तो मैंने आपको क्या कहा, अभी हम वो केसेस देख रहे हैं जिसके अंदर इवन दो आपने कॉन्फिडेंशियल information एक्वायर कर ली है, still you will disclose that information, you will disclose that information. और, और, और आप जो उस information को डिस्क्लोज करेंगे because you are required to do so. और रिक्वायरमेंट मैंने क्या कहा, when you are required by law regulation and if anything that come to your attention कि कोई लॉ की इन्फ्रिंजमेंट हुई है तो आप वो बता सकते हैं। I read कर लेते हैं इसको। वो कहता है circumstances where chartered accountant are or might be required to disclose the confidential information. पहली चीज क्या लिखा हुआ है, disclosure required by law, production of documents और other provision of evidence in the course of legal proceedings. मैंने आपको इसकी एग्जांपल दी। दूसरी चीज, disclosure to the appropriate public authorities of infringement of the law that comes to auditors light. मुझे पता लगा कि भाई क्लाइंट जो है वो टैक्स की चोरी कर रहा है, टैक्स इवेजन कर रहा है, तो मैं टैक्स अथॉरिटीज़ को बताऊंगा कि भाई वो ये कर रहा है। तो ये कोई ब्रीच ऑफ कॉन्फिडेंशियलिटी नहीं है, ये तो नॉन कंप्लायंस है जो मैं अप्रोप्रिएट अथॉरिटी को बता रहा हूँ कि गवर्नमेंट का नुकसान नहीं हो। बात क्लियर है? अच्छा भाई, ये तो हो गया एक हिस्सा, वो circumstances when you are required to disclose the information.
अब बात कर लेते हैं दूसरे हिस्से की। हाँ जी, देखते हैं। When such disclosure is appropriate, मैंने क्या कहा, जब डिस्क्लोजर देना अप्रोप्रिएट है, रिक्वायर्ड नहीं है, अप्रोप्रिएट है। अब इसकी एक एक करके एग्जांपल देख लेते हैं, बात सुकून से समझिएगा। हुआ क्या कि सर मैं इस क्लाइंट का ऑडिटर हूँ, सही है जी, सुनिएगा, मैं इस क्लाइंट का ऑडिटर हूँ। अच्छा, मैंने ऑडिट किया है 2019 का, मैंने इसका ऑडिट किया 2019 का। अच्छा भाई, अब मैं कह रहा हूँ अब आ गया अनदर ऑडिटर। अच्छा भाई, अनदर ऑडिटर आ गया सर फॉर 2020। अच्छा भाई, अब बात समझिएगा, ये बड़ी अहम बात है, सुनिएगा। अब मुझे, अब मुझे कोड ऑफ एथिक्स जो हमने शुरू किया हुआ है अभी, वो आगे भी कवर होगा। ये कोड ऑफ एथिक्स मुझे ये कहता है कि जो अनदर न्यू ऑडिटर है, न्यू ऑडिटर है जो कि सामने वाले ने प्रपोज, इसको हम कहते हैं प्रपोज्ड ऑडिटर। प्रपोज ऑडिटर का मतलब है जो अभी बनने वाला है ऑडिटर, सही है जी। वो प्रपोज ऑडिटर इस पुराने ऑडिटर को, ओल्ड ऑडिटर को, यहाँ पे ओल्ड लिख देता हूँ, सही है जी, खत लिखेगा, सही है, लेटर लिखेगा, और लेटर लिख के ये पूछेगा कि आप मुझे ये बताएँ, बीइंग एन ऑडिटर, पुराने ऑडिटर साहब, आप मुझे ये बताएँ कि क्या आपको ऐसे कोई प्रोफेशनल या अदर रीजंस, यानी और अदर रीजंस पता हैं जो आप समझते हैं, जो आप समझते हैं मुझे पता होने चाहिए before I accept this audit. ये एक भाई दूसरे भाई का मशवरा ले रहा है, एक ऑडिटर प्रीवियस ऑडिटर से मशवरा ले रहा है कि आपको कोई ऐसे फैक्ट्स या ऐसी कोई चीज़ें, सर्कमस्टेंसेस पता हैं जो आप मुझे बताना चाहें, जो मेरे भेजे में होने चाहिए बिफोर एक्सेप्टिंग दिस क्लाइंट। अब मुझे आप एक बात बताओ, ये जो अनदर ऑडिटर है, अनदर ऑडिटर सुनिएगा, जो न्यू ऑडिटर है, ये पुराने ऑडिटर को लेकर, अब मेरे पास तो इस क्लाइंट की सारी कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन होगी और वो मुझसे नया ऑडिटर पूछ रहा है, <clears throat> तो मुझे बताओ क्या मैं इसको डिस्क्लोज कर सकता हूँ? यस यस यस, बिल्कुल कर सकता हूँ, बट शर्त है, शर्त है कि सर जब अप्रोप्रिएट हो, और अप्रोप्रिएट कब होगा? व्हेन मुझे लॉ अलाउ करे, यानी जो मेरा लोकल लॉ है वो मुझे अलाउ करे, दूसरा क्लाइंट की परमिशन हो, क्लाइंट की क्या हो, परमिशन हो। अच्छा, टेक्निकली, टेक्निकली ये जब मैं क्लाइंट से पूछता हूँ ना कि भाई वो ऑडिटर बोल रहा है तो आप मुझे बताओ कि क्या मैं उसको ये इन्फॉर्मेशन डिस्क्लोज करूँ, तो आपका क्लाइंट आपको मना नहीं करता, क्योंकि वही उसका प्रोस्पेक्टिव ऑडिटर है, वही उसका जो प्रपोज ऑडिटर है और वही इसका आगे ऑडिट करेगा, तो इसमें ऐसा कोई मसला नहीं होता। बट फिर भी आपको लॉ अलाउ करे, देखो this is not required by law but allowed by law, दोनों में फ़र्क है। This is not required by law and regulation, this is allowed by the law and regulation, subject to कि आपको क्लाइंट परमिशन दे दे। बात क्लियर है? ये तो उसने एक, अच्छा इसको हम कहते हैं, इसको हम कहते हैं, आपको याद भी रहना चाहिए आगे के लिए, इसको हम कहते हैं सर प्रोफेशनल क्लियरेंस लेटर। जो लिखता है ना ये होता है प्रोफेशनल क्लियरेंस लेटर, यानी सामने वाला प्रोफेशनली सामने दूसरे पु-, पुराने ऑडिटर से पूछता है कि भाई आप मुझे बताएँ क्या ऐसे कोई फैक्ट्स या सर्कमस्टेंसेस हैं जो आपको पता हो, जो आप मुझे बताना चाहें, जो मुझे दिमाग में रखने चाहिए बिफोर एक्सेप्टिंग this client. और अगर हम, हमारे पास कोई ऐसे मसले मसाइल होंगे तो हम उसको बता सकते हैं, नहीं होंगे तो हम बोल देंगे we have nothing to report, जो आपको पता होना चाहिए, और we have no professional reasons and that you should know before accepting the client. हम सीधा सीधा बता देंगे उसको। तो उसको हम कहते हैं प्रोफेशनल क्लियरेंस लेना, यानी सामने वाले से पूछ लो क्योंकि यार वो हमारी बरादरी का ही बंदा है तो हमसे गलत बयानी नहीं करेगा, अदरवाइज वो बता देगा कि हाँ यार देखो यार ये ये मसले हैं, ये देख लेना, इनके इंटेग्रिटी के इशूज़ हैं, तो ये सारी चीज़ें। तो खैर अलबत्ता, अलबत्ता मैं यहाँ पे कहना चाह रहा हूँ कि बात तो कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन की हो रही है ना, तो यहाँ पे उसको बताने में कोई हर्ज नहीं, because it is appropriate to do so, but when, when you are saying that भाई हमने लॉ में देखा कि लॉ मुझे मना नहीं करता, दूसरा कंपनी मुझे अलाउ कर रही है, पहली चीज़ तो ये हो गई। अच्छा, प्रोफेशनल क्लियरेंस लेने के बाद यही ऑडिटर, यही जो हमारे ऑडिटर भाई हैं, ये हमें फिर से ख़त लिखते हैं to verify opening balances, to verify opening balances. Sir ये क्या बात हुई, ये क्या भला है भाई? ये जो ऑडिटर भाई हैं हमारे, सुनिएगा बहुत फोकस के साथ, ये जो ऑडिटर भाई हैं हमारे, न्यू ऑडिटर भाई, ये हमें ख़त लिखते हैं और बोलते हैं कि भाई आपके वर्किंग पेपर मुझे रिव्यू करना है। बात समझिएगा भाई, बात समझिएगा, बहुत सुकून से बात समझिएगा। मैंने ये कहा सर, यहाँ पे समझते हैं इस बात को, हमने कहा कि सर अब ये जो बंदा आया है ना ऑडिट करने, ये 2020 का ऑडिट करने आया है इस वाले फ्रेम का, और हमने कहा हम थे 2019 के ऑडिटर। ये तो बात मानते हो ना कि पीपी का जो यहाँ पे बैलेंस आ रहा होगा, पीपी का जो यहाँ पे बैलेंस आ रहा होगा बच्चों, तो इस बात को तस्लीम करो कि पीपी का यहाँ पे जो बैलेंस आ रहा होगा यही आके क्लोजिंग का पार्ट बनेगा। पर इसमें क्या होगा, एडिशंस ऐड होंगी डिस्पोजल लेस होंगे और डेप्रिसिएशन माइनस होगी, ऐसा ही है ना। बट मैं कह रहा हूँ जो ओपनिंग बैलेंसेज हैं, जो एग्जिस्टिंग पीपी था उसके ऊपर तो सिर्फ डेप्रिसिएशन आ रहा है ना, वो कैसे वेरीफाई करेंगे? तो हम क्या करते हैं, नया ऑडिटर पुराने ऑडिटर को बोलता है कि भाई मैं इससे अच्छा उसके पूरी वापस से चीज़ें लूँ, ओपनिंग बैलेंसेस को वेरीफाई करूँ, शुरू से प्रोसीजर परफॉर्म करूँ, मैं आपके वर्किंग पेपर देख लेता हूँ कि आपने कैसे वेरीफाई किया था। तो फिर वो भी तो मेरे पास ही कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन है ना, किसकी, क्लाइंट की, कि उसका फिक्स एसेट रजिस्टर मैंने लिया होगा, उस पर डेप्रिसिएशन एडिशन वगैरह सारी चीज़ें की होंगी, ये सारी चीज़ें। पर वो नया ऑडिटर चाह रहा है कि वो मेरे वर्किंग पेपर को रिव्यू करे कि मैंने कैसे ऑडिट किया था। वो ये देखना चाह रहा है कि मैंने केसेस के ऊपर क्या काम किया था, कि जो केसेस थे तो मैंने अपने लॉयर से क्या कंसल्टेशन ली, उसके लॉयर ने क्या जवाब दिया कन्फर्मेशंस का, कैश इन बैंक पे क्या काम हुआ हुआ है, वो सारी चीज़ें अगर मेरी ही वेरीफाई कर लेगा तो टेक्निकली उसने ओपनिंग बैलेंसेस को वेरीफाई कर लिया। And it is very easy for him to verify from my working paper, क्योंकि मैं उसको ऑडिट करके आया हूँ, वो मेरी चीज़ें देख लेगा कि भाई आपने इन चीज़ों को कैसे वेरीफाई किया, उसको तसल्ली हो जाएगी, मतलब उसको रिलायंस आ जाएगी किस बैलेंसेस पे, ओपनिंग बैलेंसेस पे। पर स्टिल ये जो वर्किंग्स हैं मेरे पास, ये क्लाइंट का डेटा है, ये तो क्लाइंट का है ना, ये भी तो एक कॉन्फिडेंशियल इन्फॉर्मेशन है, तो मैं उससे शेयर कर रहा हूँ, इवन दो वो प्रोस्पेक्टिव ऑडिटर है, प्रपोज ऑडिटर है जो कि अपॉइंट हो चुका है, उसने क्लियरेंस ली ना, अपॉइंट हो गया। तो अब अपॉइंटमेंट के बाद भी मैं क्लाइंट से पूछता हूँ कि आप भाई, पहले वो पूछता है कि भाई आप परमिशन दें उस ऑडिटर को कि वो मुझे अपने वर्किंग पेपर, सुनिएगा, वो अपने मुझे वर्किंग पेपर दिखा दे, और फिर मैं क्लाइंट को बोलता हूँ कि भाई please allow me to do so. बात क्लियर है? तो सर ये तो हो गई बात यहाँ तक कि अब इसको रीड कर लेते हैं। वो बोलता ही है, पहले दूसरा वाला रीड कर रहा हूँ, there is a professional duty, there is a professional duty, there is a professional duty और right to disclose when not prohibited by law. बोल रहा है प्रोफेशनल ड्यूटी और राइट होगा, यानी एक ऑडिटर होने के नाते से मेरे दूसरे ऑडिटर की तरफ ड्यूटी बनती है ना, या मेरा प्रोफेशनल राइट है कि मैं कर सकता हूँ, बट रिक्वायर्ड बाय लॉ है, रिक्वायर्ड बाय लॉ है। देखो ये देखो क्या लिखा हुआ है, when not prohibited by law, law ने मना नहीं किया। देखो मैं ये नहीं कह रहा कि रिक्वायर्ड बाय लॉ, मैं कह रहा हूँ लॉ मना नहीं कर रहा, कोई पाबंदी नहीं है कि नहीं दे सकते। बस फिर इसके बाद क्या है, प्रोफेशनल ड्यूटी और राइट भी है आगे। और ऊपर देखो इसके ऊपर क्या लिखा हुआ है, disclosure is permitted by law and it's authorised by client. मेरी एग्जाम्पल समझ आई आपको? आगे वो बोल रहा है प्रोफेशनल ड्यूटी कब होगी, to comply with the quality review of a professional body. अब आई कैप क्या करता है, आई कैप क्या करता है, एनुअली बाय एनुअली आके ना हमारी ऑडिट फाइल्स को रिव्यू करता है। कौन सी फाइल्स को? ऑडिट फाइल्स को, कि आपने इस कंपनी का ऑडिट कैसे किया था, आपने कंफर्मेशन भेजी थी, डायरेक्ट रिस्पॉन्स आया था, ये सारी चीज़ें कौन वेरीफाई करता है? आई कैप वेरीफाई करता है। ये चीज़ें याद रखिएगा, आई कैप वेरीफाई करता है। अच्छा, अब आई कैप वेरीफाई करता है कि भाई आपने ये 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 चीज़ें की थी या नहीं की थी। तो भाई मुझे एक बात बताओ, ये तो वही बात हो गई ना कि मैं क्वालिटी रिव्यू प्रोसीजर्स को कंप्लाई कर रहा हूँ प्रोफेशनल बॉडी के, आई कैप के, तो I think कि this is my professional duty and right also, कि मैं उसको बोलूँ हाँ भाई आगे चेक कर लो, कोई मसले वाली बात नहीं है। आगे, to respond to an inquiry और investigation by a professional regulatory body. सुनिएगा, मुझे ऐसी सीपीए की इंक्वायरी कर रहा है कि भाई ये बताओ ये क्लाइंट पे क्या हुआ हुआ था, तो क्या मैं मना करूंगा? नहीं भाई, I have a professional duty and right to do so. आगे, protect professional interest of a chartered accountant legal proceedings. कोई केस चल रहा है तो वो तो मैंने पहले भी आपको बताया कि अगर केस चल रहा है तो उस केस के अंदर आपका ये प्रोफेशनल राइट बनता है कि आप अपने आप को, अपने प्रोफेशन को बैक करें, आप बताएं कि भाई ये किया था मैंने। आगे, to comply with technical and professional standards including ethical requirements, क्योंकि मैंने आपको कहा ना कोड ऑफ एथिक्स कहता है कि भाई आपका प्रोफेशनल ड्यूटी बनती है कि आप उसको रिप्लाई करेंगे, और उसकी जो प्रोफेशनल राइट है वो ये है कि वो पिछले ऑडिटर से पूछेगा। तो ये सारी चीज़ें ऑल टुगेदर ये वो सिनेरियोज हैं जिसके अंदर आप एक कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन को डिस्क्लोज कर सकते हैं, that would not be considered as a breach of confidentiality. बात समझ आती है? और एक आखिरी चीज़ कर लेते हैं, फिर ये किस्सा खत्म हो जाएगा यहाँ पे। सुनिएगा, वो कहता है डिस्क्लोजर चलो तुम दे दो ये सर्कमस्टेंसेस में, पर तुम्हें क्या फैक्टर्स अपने भेजे में रखने हैं बिफोर डिस्क्लोजिंग एनीथिंग। वो कहता है ज़रा सब्सटेंशिएट कर लेना। सब्सटेंशिएट का मतलब यह है देख लेना कि वो चीज़ें सही हैं जो डिस्क्लोज कर रहे हो, ऐसा तो नहीं है डिस्क्लोज कर लो और उसका कुछ मतलब और निकल जाए। फिर रिपीट कर रहा हूँ, वो कह रहा है before disclosing you need to consider some facts and figures, कि जो चीज़ डिस्क्लोज करने वाले हो क्या वो सही भी है या तुम्हारे पास ही गलत इन्फॉर्मेशन है, ऐसा नहीं है तुम किसी के लगवा दो। तो कहता ये कि आपने जो इन्फॉर्मेशन आगे फर्निश करनी है ना उसको सब्सटेंशिएट कर लेना, एक बार री वेरीफाई कर लेना कि क्या वो कंप्लीट है, क्या वो ऑथेंटिकेटेड है, सही सोर्स से आई है नहीं आई है, जिस बंदे को जा रही है उससे मीडियम ऑफ कम्युनिकेशन क्या होगा और किस बंदे को किस रिसिपिएंट को जाएगी। ऐसे भी नहीं किसी को भी चिपका दो। पासवर्ड प्रोटेक्टेड होगी, कौन को हेड वेड है जिसको रेगुलेटर को बता रहे हो, या ऐसा तो नहीं है किसी जूनियर ट्रेनी को रिप्लाई कर दो कि हाँ भाई ओपनिंग बैलेंसेस आके देख लो। नहीं भाई, अप्रोप्रिएट बंदे से बात करेंगे ताकि वो भी कॉन्फिडेंशियलिटी का ख्याल रखे।
I hope this is clear. आगे देखिएगा, वो कहता ही है factors to consider before disclosing. पहली चीज क्या है, whether the interest of any parties including third parties whose interest might be affected, यानी ये देखो कि इंफॉर्मेशन को डिस्क्लोज करने से कौन-कौन सी पार्टीज अफेक्टेड हैं, ये भेजे में रखना। दूसरी चीज, whether all the relevant information is known and substantiated. मैंने फिर बताया सब्सटेंशिएटेड का मतलब है उसको री-वेरीफाई कर लेना कि क्या वो सही है या नहीं है। आगे, the proposed type of communication and to whom it is address. Type of communication क्या होगा, ईमेल होगा, खत लिखोगे, क्या करोगे। आगे, whether the parties to whom the communication is addressed are appropriate recipient, यानी जो recipient है क्या वो बंदा इस लायक भी है कि उसको ये इन्फॉर्मेशन पता हो, या आप किसी और को चिपका दोगे जो आगे फर्दर डिस्क्लोज कर देगा। तो इस चीज़ का बड़ा ख्याल रखना है। यानी अगर वो आपसे पूछे what factors which you will consider before disclosing, before disclosing any confidential information, तो ये लिखना है। और अगर ये पूछ ले, ये पूछ ले कि what are the circumstances in which you can make a disclosure of confidential information, तो वो एक अलग बात है। बात क्लियर जी सर? I hope कि आपको ये कॉन्फिडेंशियलिटी का प्रिंसिपल क्लियर होगा और कब कब डिस्क्लोज कर सकते हैं और क्या फैक्टर्स कंसिडर करने ये भी पता होगा। मिलते हैं सर अगली क्लास में। अल्लाह हाफिज़।